चलिए बेटा आज की क्लास शुरू करते हैं। आज हमारी एवरेज ड्यू डेट की थर्ड क्लास है, थोड़ी देर में ही खत्म हो जाएगा, ठीक है। Everybody is mute, anyway I will mute. Okay, now simply let's start this. आज हमारी एवरेज ड्यू डेट की क्लास थर्ड है। हमने इसके अंदर क्या करना है बेटा जी, बड़े ध्यान से सुनते हैं। इलस्ट्रेशन नंबर फोर और सेवन तो हमने लास्ट क्लास के होमवर्क में कर ली, अब हम इसको आगे बढ़ाएंगे क्लास को। प्लीज समझेंगे, इस चैप्टर में अब ज्यादा कुछ रह नहीं गया। हम एक क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं just to revise what we did in the last class. Illustration number eight देखिएगा जरा ध्यान से मिस्टर, ये इलस्ट्रेशन नंबर एट आपकी पेज नंबर 6.95 पे। इसके अंदर Mister Green and Mister Red had the following mutual dealings and desire to settle their account on the average due date. Purchases by Green from Red है, फिर sale by Green to Red. तो तीन ट्रांजैक्शन हमारी एक तरफ की है, तीन ट्रांजैक्शन दूसरी तरफ की है। You are asked to ascertain the average due date और twenty days, twenty eight days in February है। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, कर तो नहीं लिया आपने? किसी ने किया है ये क्वेश्चन अपने आप होमवर्क के अलावा? हमजा, लवेश करा नहीं है, लेकिन वैसे बहुत सिंपल क्वेश्चन है। अंशिका ने तो कर लिया, तमन्ना कोई बात नहीं। ये आज का होमवर्क लिख लो, इलस्ट्रेशन नंबर एट बहुत इजी है, इसको कराने का कोई फायदा नहीं है। एक नई अपॉइंट करते हैं, चलो ठीक है, इसको होमवर्क में लिख लो। अब जरा ध्यान से सुनिए सब लोग, हम एक नया टॉपिक शुरू कर रहे हैं एवरेज ड्यू डेट में ही। एवरेज ड्यू डेट में ही हम एक नया टॉपिक शुरू कर रहे हैं। उस टॉपिक में हम क्या पढ़ेंगे देखते हैं। अभी देखो, सबसे पहले हम जो पढ़ रहे हैं उसके अंदर क्या करा हमने कि डिफरेंट डिफरेंट डेट्स को अमाउंट ड्यू होते हैं और उसके अंदर हम क्या करते हैं, एवरेज ड्यू डेट निकाल देते हैं। हम कहते हैं कि आपके जो डिफरेंट डिफरेंट अमाउंट अलग अलग डेट्स पे ड्यू हैं, उन अलग अलग डेट्स पे देने की बजाय आप उन्हें एक ही डेट पे पे कर दो। लेकिन अब मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं कि ये जो डिफरेंट डिफरेंट अमाउंट्स ड्यू हैं अलग अलग डेट्स पे, ये आप एक ही बार उधार लेते हो या अलग अलग डेट्स पे उधार लेते हो? सवाल सुनिएगा जरा ध्यान से, मैं क्या कह रहा हूं कि ये जो डिफरेंट डिफरेंट डेट्स पे आपके अमाउंट ड्यू हैं डिफरेंट डिफरेंट, ये आप अलग अलग डेट्स पे उधार लेते हो या एक ही बार उधार लेते हो? अलग अलग डेट्स पे ना, अलग अलग डेट्स पे, ठीक है ना, एक बार तो नहीं उधार लेते ना। लेकिन अब अगर मैं आपसे कहूं कि आपने जो लोन है वो एक ही बार ले लिया, जैसे कार खरीद रहे हो आज, ठीक है ना, जैसे कार खरीद रहे हो आज, जैसे आपने मान लो होम लोन लिया, आपने आज लोन लिया और फिर उसको रीपे कर रहे हो और ईएमआई टाइप पे कर रहे हो, तो उसके अंदर जैसे एक साल बाद एक ईएमआई, दूसरे साल बाद दूसरी ईएमआई, तीसरे साल बाद तीसरी ईएमआई, तो आपकी चार पांच ईएमआई ऐसे हैं मान लो, और फिर ये पांचवी ईएमआई, तो आपका अब क्या है, लोन जो है, डेट ऑफ लोन जो है वो एक ही है और डेट ऑफ रीपेमेंट जो है वो अलग-अलग है, ठीक है। तो एवरेज ड्यू डेट ऐसी सिचुएशन में हम कैसे निकालेंगे, ध्यान दीजिएगा बेटा मेरी बात, क्या हो रहा है यहां पे कि आपका जो डेट ऑफ लोन है वो एक ही है और जो रीपेमेंट है वो डिफरेंट डिफरेंट है, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखते हुए हेडिंग बनाएंगे calculation of average due date where amount is repaid in installments. Amount is repaid in installments. तो calculation of average due date where amount is repaid in installments, अब ये बात चल रही है यहां पे, ठीक है। तो प्लीज बड़े ध्यान से सुनिए, यहां पे लिखना है पहले, in a case where the amount is lent in one installment and repayment is done in various installments. देखो यहाँ पे ध्यान समझो, in a case where the amount is lent in one installment and repayment is done in various installment. अभी तक जो हम करते आ रहे थे वो क्या करते आ रहे थे, अभी तक जो हम करते आ रहे थे उसके अंदर क्या होता था कि अमाउंट जो है अलग-अलग डेट पे उधार ले रहे हो और रीपेमेंट भी अलग-अलग डेट पे हो रही है और अमाउंट भी अलग-अलग है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो अमाउंट उधार लिया है वो एक ही डेट को लिया है और उसकी रीपेमेंट कर रहे हो अलग-अलग डेट्स पे, तो उसका हमें एक एवरेज ड्यू डेट निकालना है। ठीक है, तो यहाँ पे समझेंगे कि इस केस में comma the problem takes a different shape, अलग बात हो जाती है। The problem takes a different shape. ठीक है, the procedure to calculate average due date is as follows. तो उसके अंदर भी प्रैक्टिकल स्टेप्स लिखे थे, इसके अंदर भी लिखेंगे। ये कंपैरेटिवली बहुत छोटा मेथड है, इजियर है, शॉर्टकट है। ठीक है, तो इस पे ध्यान देना है। अब यहाँ पे स्टेप नंबर वन क्या होगा? Step number one, calculate the number of days या मंथ्स या years from the date of lending money to the date of each repayment. तो क्या करना है इधर, ये पहले लिख लो एक बारी, स्टेप वन लिखो, जब लिख लो तो फटाफट डन बताना, मैं आपको समझाऊँगा।
ठीक है, चलिए तो स्टेप में क्या समझना है आपने कि जैसे आपका ये डेट ऑफ लोन है, तो मान लीजिए ये फर्स्ट जनवरी 2001 है और एक साल बाद यानी कि फर्स्ट जनवरी 2002 को आप एक रीपेमेंट कर रहे हैं, फिर 1 जनवरी 2003 को आप एक रीपेमेंट कर रहे हैं, फिर 1 जनवरी 2004 को आप एक रीपेमेंट कर रहे हैं, फिर 1 जनवरी 2005 को आप एक रीपेमेंट कर रहे हैं, फिर 1 जनवरी 2006 को आप एक रीपेमेंट कर रहे हैं। ठीक है, तो आपसे मैंने कहा कि डेट ऑफ लेंडिंग और डेट ऑफ रीपेमेंट के बीच का जो गैप है उसको गिनो, चाहे वो मंथ्स में गिनो, चाहे वो ईयर्स में गिनो, चाहे उसको डेज में गिनो। जैसे यहाँ से यहाँ क्या इजी है, डेज गिनना या ईयर गिनना? अब ये गैप गिनना है आपने, इसमें डेज गिने या ईयर्स गिने? आप ये देखो, फटाफट जवाब दो। ईयर गिनेंगे तो इसमें ईयर गिन लेते हैं कि हाँ भाई यहाँ से यहाँ तक एक साल हो गए, ठीक है, फिर यहाँ से यहाँ तक दो साल हो गए, फिर यहाँ से यहाँ तक तीन साल हो गए, फिर यहाँ से यहाँ तक चार साल हो गए, फिर यहाँ से यहाँ तक पाँच साल हो गए। तो आपने ये ईयर्स गिनने हैं। अच्छा, आप एक की जगह बारह महीने, दो की जगह चौबीस महीने, तीन की जगह छत्तीस महीने, चार की जगह फोर्टी एट महीने और पांच की जगह सिक्सटी मंथ्स भी लिख सकते हैं। और ऑब्वियसली आप डेज में भी कर सकते हैं, that is your choice, but obviously you have to be the जज of the fact which will be easier to calculate. ठीक है, अब ये हमारा पहला स्टेप हो गया। इस स्टेप के बाद हमने क्या करना है, स्टेप टू, स्टेप टू आपका कहता है find the total of such days, months या ईयर्स। तो जैसे अगर हमने यहाँ पे ईयर्स लिए तो ईयर का टोटल निकालना है कि यहाँ पे one year, two year, three year, four year, five year, तो one plus two plus three plus four plus five, ठीक है ना, पंद्रह आ जाता है। एक और दो तीन, तीन और दो पाँच, पाँच और चार नौ, नहीं पंद्रह आ रहा है, क्या आ रहा है, हाँ पंद्रह ही आएगा। तीन और तीन छः होता है, हाँ छः और चार दस, दस और पाँच पंद्रह, तो पंद्रह आ जाएगा टोटल। अगर आपको मंथ लेना है तो फिर क्या करेंगे, twelve plus twenty four plus thirty six plus forty eight, ठीक है ना, तो उस हिसाब से करेंगे हम। तो डिपेंड करता है आपने क्या लिया है, आपको मियरली क्या करना है उसका टोटल लेना है यहाँ पे। और फिर लास्टली आपने स्टेप थ्री में एवरेज ड्यू डेट का फॉर्मूला बना देना है। और एवरेज ड्यू डेट का फॉर्मूला यहाँ पे क्या लगेगा कि average due date is equals to date of loan plus sum of days, months या years from the date of lending to the date of repayment of each installment. जो हमने सेकंड स्टेप में निकाला है, step two divided by number of installments, divided by number of installments. तो ये वाला पॉइंट तो आपने स्टेप टू में निकाला था, न्यूमरेटर 15 आया था हमारा, divided by number of installments, पाँच इंस्टॉलमेंट्स हैं। तो आपने क्या करना है, डेट ऑफ लोन में उतने ही पीरियड को ऐड कर देना है। तो ये हमारे सिंपल तीन स्टेप्स हैं। ये एक तरह से शॉर्टकट मेथड है एक ऐसे क्वेश्चन का जिसके अंदर आपके जो डेट ऑफ लोन है वो एक है और लेंडिंग जो लेंडिंग की डेट है वो एक है और रीपेमेंट जो है, जो डेट ऑफ रीपेमेंट है वो डिफरेंट डिफरेंट है, वो अलग अलग डेट्स हैं जिसपे आपने रीपे करना है। इस पॉइंट को ध्यान से समझेंगे। अब ऐसा समझने के लिए हमें क्वेश्चन भी कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन देखेंगे। Illustration number nine, page number क्या है, 6.97। इलस्ट्रेशन नंबर 9 देखिए, दस हजार रुपए lent by Das brothers to Kumar and Sons on 1st January 2015 is repayable in 5 equal annual installments commencing on 1st January 2016. Find the average due date and calculate interest at 5% per annum which Das brothers will recover from Kumar and Sons. अब देखिए, सबसे पहले डेट ऑफ लेंडिंग क्या है, 1st जनवरी 2015 है, और कितनी इंस्टॉलमेंट में पे करना है, 5 इंस्टॉलमेंट में, वो भी इक्वल एनुअल इंस्टॉलमेंट्स हैं, और 1 जनवरी 2016 से शुरुआत हो जानी है। अब बड़े ध्यान से सुनेंगे, इसके लिए मैं क्या करता हूं, मैं टाइमलाइन बनाता हूं। इलस्ट्रेशन 9 है आईसीएआई का, पेज नंबर 6.97। इसके अंदर बेटा जी हमने क्या करना है, सबसे पहले डेट ऑफ लेंडिंग, किस डेट को लोन दिया, Date of lending. हाँ जी, कौन सी डेट को लोन लिया है? एक जनवरी 2015, और उसके एक साल बाद एक जनवरी 2016 से हमारी वापसी शुरू हो गई पैसों की, और फिर पाँच एनुअल इंस्टॉलमेंट्स लगी है। तो ये सत्रह, ये अठारह, उन्नीस और ये बीस। तो पहली डेट ऑफ लेंडिंग और पहली डेट ऑफ रीपेमेंट में कितना गैप है? वन ईयर, फिर टू ईयर, फिर थ्री ईयर, फिर फोर ईयर, फिर फाइव ईयर। ठीक है, तो अब इसके अंदर क्या हो जाएगा? One plus two plus three plus four plus five, तो फिफ्टीन हो जाएगा। तो अब एवरेज ड्यू डेट कैसे निकलेगी? Average due date will be equal to first January 2015 plus इनका total one plus two plus three plus four plus five, यानी कि fifteen divided by number of instalments five. तो क्या करना है फिर इसके अंदर? ये क्या हो गया, ये क्या निकला? फिफ्टीन डिवाइडेड बाय फाइव है ना। तो फिफ्टीन डिवाइडेड बाय फाइव क्या आ गया? थ्री इयर्स। तो first January 2015 plus three years is my average due date. अब इसके अंदर हमने समझना है कि first January 2015 plus three years करेंगे तो वो क्या निकल के आएगा? फर्स्ट जनवरी 2018। तो आपको 2018 आपकी एवरेज ड्यू डेट है, एक जनवरी 2018 आपकी एवरेज ड्यू डेट है। अब इसके अंदर वो कह रहे हैं कि इंटरेस्ट पाँच परसेंट पर एनम पे पे होता है, तो इंटरेस्ट कितना चार्ज करेंगे? आपने उधार कब दिया था? एक जनवरी 2015 को, और पूरा का पूरा वापस कब ले रहे हो? एक जनवरी 2018 को। ठीक है ना। तो तीन साल का ब्याज आपने पे करना है, तो दस हजार रुपये उधार लिए थे, दस हजार रुपये पे पाँच परसेंट के हिसाब से तीन साल का ब्याज कितना निकलेगा? दस हजार के हिसाब से पाँच परसेंट तीन साल का ब्याज पंद्रह सौ रुपये, तो पंद्रह सौ रुपये का ये इंटरेस्ट निकल आया। क्या ये क्वेश्चन नंबर नाइन हमें समझ में आया कि नहीं आया? अच्छा, अब इसके अंदर एक छोटी सी बात और समझेंगे।
इसके अंदर एक छोटी सी बात और समझेंगे कि एवरेज ड्यू डेट पे तो बोथ द पार्टीज को लॉस नहीं होना चाहिए, फायदा भी नहीं होना चाहिए, यही बात है ना। एवरेज ड्यू डेट पे both the parties will not, the both the parties will not incur any profit और एनी लॉस, है ना। अब यहाँ पे समझेंगे, इसी क्वेश्चन को मैं एक्सप्लेन करता हूँ। मैं ये एक्सप्लेन करता हूँ कि व्हाट इफ हम एवरेज ड्यू डेट नहीं निकालते, व्हाट इफ जो लोन लिया है वो पाँच इंस्टॉलमेंट में ही पे किया जाता वापस, समझ में आ रही है, वो पाँच इंस्टॉलमेंट में ही पे किया जाता वापस, ठीक है। तो फिर अब बड़े ध्यान से सुनिएगा, जो पाँच इंस्टॉलमेंट में ही पे किया जाता वापस पैसा, उसकी बात कर रहे हैं। अगर यहाँ पे देखें ईयर वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, और फिर उसके अंदर हम अमाउंट लिख देते हैं। अब यहाँ पे समझिएगा जरा ध्यान से, पहले साल की शुरुआत में, सब लोग बड़े ध्यान से सुनना बेटा, पहले साल की शुरुआत में कितना पैसा आउटस्टैंडिंग था पूरे एक साल, कितना उधार था, दस हजार। तो पहले साल के लिए दस हजार का अमाउंट था, तो इंटरेस्ट कितना होना चाहिए, पाँच सौ रुपए। ये पाँच सौ रुपए कैसे आया, P into R into T. Principal दस हजार है, रेट पाँच परसेंट है, टाइम वन ईयर है। अच्छा, सेकंड ईयर के शुरुआत में आप एक किस्त पे कर चुके थे, तो पूरे साल आपने कितने रुपए यूज किए, आठ हजार, तो उस पर ब्याज कितना देना चाहिए, तो उस पर ब्याज कितना देना चाहिए बेटा, चार सौ रुपए। फिर अगर हम बात करें तीसरे साल की शुरुआत में छह हजार रुपए उधार थे, इस पे ब्याज कितना देना चाहिए, तीन सौ रुपए। फिर अगर बात करें चौथे साल की शुरुआत में चार हजार रुपए उधार थे, आप बाकी पैसे दे चुके थे, तो इस पे ब्याज कितना पे करना चाहिए, दो सौ रुपए। और लास्टली अगर हम कहें कि पाँचवें साल की शुरुआत में दो हजार रुपए उधार थे, तो आपको उसके ऊपर ब्याज कितना पे करना चाहिए, सौ रुपए। अगर आप टोटल करें इसका, सौ रुपए, दो सौ रुपए, तीन सौ, तीन सौ, तीन सौ, छह सौ, छह सौ और चार सौ, हाँ जी छह सौ और चार सौ, हजार और पांच सौ, पंद्रह सौ, तो यहाँ पे पंद्रह सौ रुपए आ गए टोटल। यहाँ पे भी पंद्रह सौ है, यहाँ पे भी पंद्रह सौ है, समझ में आ रही है। अगर नॉर्मल चलता तो भी लोन देने वाले को पंद्रह सौ रुपए का इंटरेस्ट मिलता और लोन लेने वाले को पंद्रह सौ रुपए का खर्चा होता। हमने एवरेज ड्यू डेट लगा दी तो भी क्या हो रहा है, लोन देने वाले को पंद्रह सौ रुपए का इंटरेस्ट मिल रहा है और लोन लेने वाले को पंद्रह सौ रुपए का खर्चा पड़ रहा है। तो कोई एक्स्ट्रा प्रॉफिट और लॉस हुआ मल्टीपल पेमेंट करने की बजाय सिंगल पेमेंट करने में?
नहीं ना। मल्टीपल पेमेंट करने की बजाय हमने क्या करा, सिंगल पेमेंट कर दी, फिर भी कोई फर्क पड़ा? नहीं पड़ा। यही एवरेज ड्यू डेट का कॉन्सेप्ट है कि एवरेज ड्यू डेट एक ऐसी डेट है जिसके अंदर किसी भी पार्टी को एडिशनल प्रॉफिट या लॉस नहीं होता सिंगल पेमेंट करने की वजह से इंस्टेड ऑफ मल्टीपल पेमेंट्स। इस बात को ध्यान में रखेंगे, सिंगल पेमेंट करने की बजाय इंस्टेड ऑफ मल्टीपल पेमेंट्स किसी भी पार्टी को नुकसान नहीं होता है। Please focus on this fact. Is it clear? Yes और नो? चलिए एक लास्ट टॉपिक बचता है इस चैप्टर का, ठीक है, एक लास्ट टॉपिक बचता है इस चैप्टर का, वो भी हमने करना है। उससे पहले नेक्स्ट इलस्ट्रेशन एक बार प्रैक्टिस कर लेते हैं, ठीक है। तो चलिए एक इलस्ट्रेशन प्रैक्टिस करते हैं। इलस्ट्रेशन नंबर 10 है, वो भी देख लेते हैं। इलस्ट्रेशन नंबर 10 है, देखो कह रहे हैं rupees twenty thousand lent on first June, sorry rupees twenty thousand lent on first January 2015 is repaid as follows. के हमारा जो 20,000 है उसे उधार पे कब दिया हमने, फर्स्ट जनवरी 2015, और उसे रीपे कैसे कर रहे हैं, ढाई हजार ऑन फर्स्ट जनवरी 2016, पचपन सौ ऑन फर्स्ट जनवरी 2017, तीन हजार ऑन फर्स्ट जनवरी 2018 और पांच हजार on first January 2019 and 4,000 on first January 2020. Determine the average due date for settling all the above installments by a single payment and compute interest at the rate of 10% per annum. अब बताइए जो अभी हमने मेथड पढ़ा क्या वो इस क्वेश्चन में लग पाएगा? जो अभी हमने मेथड पढ़ा है क्या वो इस क्वेश्चन में लग पाएगा? जल्दी बताओ सब बच्चे। नहीं लग पाएगा। क्यों नहीं लग पाएगा? क्योंकि अमाउंट सेम नहीं है। ईएमआई वाला सिस्टम है तो ही वो मेथड लगता है। जो अभी हमने शॉर्टकट मेथड पढ़ा है वो कब लगता है? जब अमाउंट्स सेम हो। यहां अमाउंट सेम है क्या बताओ? यहां पे अमाउंट सेम है नहीं, तो इसलिए यहां पे वो मेथड नहीं लग पाएगा। तो फिर हमें कैसे करना है? नॉर्मल मेथड की तरह से करना है। कैसे करेंगे? हम ड्यू डेट्स लिख देंगे, उनके आगे आगे अमाउंट्स लिख देंगे। तो इलस्ट्रेशन नंबर 10 है, आईसीएआई से कर रहे हैं और पेज नंबर 6.98 है। सबसे पहले ड्यू डेट्स लिख देंगे, वो तो आसान है, देखो एक एक साल के गैप पे। तो आपकी 1 जनवरी 2016 से शुरुआत थी, फिर 1 जनवरी 2017, 1 जनवरी 2018, 1 जनवरी 2019 और 1 जनवरी 2020। फिर अमाउंट आ जाते हैं, अमाउंट हम देख लेते हैं एक बारी, हमें याद नहीं है। ढाई हज़ार, पचपन सौ, तीन हज़ार, पाँच हज़ार, चार हज़ार, ढाई हज़ार, पचपन सौ, तीन हज़ार, पाँच हज़ार, चार हज़ार, ठीक है। अब यहाँ पे आप बेस डेट लोगे, बेस डेट आप कोई भी ले सकते हो, लेकिन ऐसे क्वेश्चन में जहाँ डेट ऑफ लेंडिंग हो, मेरी सलाह यह है कि आप डेट ऑफ लेंडिंग को बेस डेट ले लीजिएगा। डेट ऑफ लेंडिंग को आप बेस डेट ले लीजिए। तो डेट ऑफ लेंडिंग मेरी क्या है, फर्स्ट जनवरी 2015। तो यहाँ पे हम लिख देंगे डेज या मंथ्स, मंथ्स लिखना बेटर है अभी यहाँ पे। तो मंथ्स 1 जनवरी 2015 से 1 जनवरी 2016 तक कितने महीने, 12, यहाँ 24, यहाँ 36, यहाँ 48 और यहाँ 60। फिर निकालेंगे प्रोडक्ट। प्रोडक्ट कैसे निकालेंगे, बारह इंटू ढाई हजार, बारह इंटू ढाई हजार मैं बता देता हूँ, ये तो ये 30,000 है। नेक्स्ट वाला आप बताओ, पचपन सौ इंटू ट्वेंटी फोर करो, fifty five hundred into twenty four कितना आता है बताओ जरा फटाफट, जल्दी बताओ। One lakh thirty two thousand. फिर तीन हजार इंटू छत्तीस, तीन हजार इंटू छत्तीस, कैलकुलेटर लेके बैठे हो ना, एक लाख आठ हजार। फिर five thousand into forty eight, ये तो टू फोर्टी आ जाएगा, two lakh forty. Four thousand into sixty, ये भी टू लाख फोर्टी आ जाएगा। तो ये टोटल कर सकते हैं अब हम, कितना कितना टोटल है ये, वन लाख एट और वन थर्टी टू, ये भी टू फोर्टी है, two forty three time seven twenty plus thirty, seven fifty. तो ओरली ही हो गया, seven fifty is the total. इसका टोटल तो मुझे पता ही है, ट्वेंटी थाउजेंड रीपेमेंट है ना ये, तो ये ट्वेंटी थाउजेंड की रीपेमेंट है। तो फिर मैं क्या करूं, base average due date is equals to base date plus total of products divided by total of amounts. Total of products divided by total of amounts. ठीक है, तो यहां पे क्या हो जाएगा, बेस डेट आपकी फर्स्ट जनवरी 2015 प्लस सेवन लाख फिफ्टी divided by twenty thousand. बताना जरा क्या आंसर आएगा डिवाइड करके। फर्स्ट जनवरी 2015 प्लस थर्टी फोर, थर्टी फाइव, थर्टी सेवन पॉइंट फाइव आ रहा है, थर्टी सेवन पॉइंट फाइव मंथ्स। तो राउंड ऑफ कर दें इसको, thirty eight months, thirty eight months round off कर सकते हैं। तो इसको राउंड ऑफ कर देंगे थर्टी एट मंथ्स। तो उस केस में क्या हो जाएगा, एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह में तीन साल यानी कि छत्तीस महीने जोड़ने हैं और फिर दो महीने अलग से जोड़ने हैं। तो ये क्या आ जाएगा, फर्स्ट मार्च टू थाउजेंड एटीन, फर्स्ट मार्च टू थाउजेंड एटीन। ठीक है, और इंटरेस्ट अगर कैलकुलेट करना है आपने तो बीस हजार रुपये पे दस परसेंट का इंटरेस्ट रेट था into thirty eight months divided by twelve, क्योंकि ये दस हजार दस परसेंट जो होता है वो पर एनम होता है, तो ये इंटरेस्ट भी कैलकुलेट कर देंगे। क्या आएगा, twenty thousand into ten percent into thirty eight divide by twelve, six triple three मेरा इंटरेस्ट आ रहा, six triple three, six thousand three hundred and thirty three, ये सिक्स ट्रिपल थ्री मेरा इंटरेस्ट आ रहा। Is it clear to everybody? Is it clear बेटा? कोई दिक्कत परेशानी बताओ जरा। हमजा, साइली, अनुष्का, अंशिका, क्लियर? चलिए आगे बढ़ रहे हैं। अच्छा एक बात बताना सबने, पार्टनरशिप पढ़िए, पढ़िए पार्टनरशिप। अच्छा पार्टनरशिप में इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स निकालना आता है? इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स, अच्छा इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स निकालने के मेथड क्या क्या होते हैं? एक तो होता है कि when equal amounts are withdrawn at specific intervals, या let's say when equal amounts are withdrawn periodically। तो याद आ रहा है इसके अंदर आप इसके अंदर क्या करते थे? एक तो P into R into T करते थे, ये T चेंज होता रहता था। अगर मंथली बेसिस पे करते थे तो मंथली बेसिस में अगर बिगिनिंग ऑफ एवरी मंथ है तो कितना लेते थे हम बिगिनिंग ऑफ एवरी मंथ में? बताना जरा, बिगिनिंग ऑफ एवरी मंथ में टी क्या लेते थे, टाइम क्या लेते थे, कितने महीने लेते थे? 6.5 months. Middle of every month होता था साइली, वो बिगिनिंग ऑफ एवरी क्वार्टर होता था तो 6 मंथ्स टाइम लेते थे। एंड ऑफ एवरी मंथ होता था तो 5.5 लेते थे। फिर उसके बाद अगर क्वार्टरली ड्राइंग्स थी आपकी तो उसके अंदर अगर बिगिनिंग ऑफ एवरी क्वार्टर होता था तो उसके अंदर 7.5 लेते थे। मिडल ऑफ एवरी क्वार्टर होता था तो उसके अंदर 6 मंथ लेते थे। और एंड ऑफ एवरी क्वार्टर होता था, एंड वाला याद है किसी को? हाँ, 4.5 होता था। मुझे इन सबसे कोई लेना देना नहीं है अभी, मेरा ये काम नहीं है, मेरा काम है इधर। दूसरा method, when unequal amounts are withdrawn, when unequal amounts are withdrawn at different dates, तो कौन सा मेथड लगता था, नाम बताओ। एट डिफरेंट डेट्स, तो कौन सा मेथड लगता था, नाम बताओ। शाबाश अंशिका, तब लगता था प्रोडक्ट मेथड।
तब लगता था प्रोडक्ट मेथड। अब हमने बस इतना पढ़ना है कि प्रोडक्ट मेथड का एवरेज ड्यू डेट एक ऑल्टरनेटिव है। एवरेज ड्यू डेट की मदद से हम प्रोडक्ट मेथड वाला इंटरेस्ट कैलकुलेट कर सकते हैं। Average due date is alternative method for this. बस एक सिंपल सी बात यह समझनी है कि एवरेज ड्यू डेट भी एक ऑल्टरनेटिव मेथड है, तो बस और कुछ नहीं। क्या समझना है कि ऑल्टर एवरेज ड्यू डेट से भी इंटरेस्ट निकल सकता है। तो प्रोडक्ट मेथड से तो निकलता ही था और एवरेज ड्यू डेट मेथड से भी निकल सकता है, बस इतनी सी बात आपने समझनी है। अब उसके अंदर आप क्या करते हो, जैसे मान लो मैंने ये फाइनेंशियल ईयर चल रहा है, फर्स्ट अप्रैल 2012 से शुरू हुआ, थर्टी फर्स्ट मार्च 2013 तक। आपने तीन बार पैसे विड्रॉ किए, D one, D two, D three. अभी आप क्या करते थे प्रोडक्ट मेथड में, यहां से लेकर यहां तक कैलकुलेट करते हो इंटरेस्ट, फिर यहां से लेकर यहां तक कैलकुलेट, फिर यहां से लेकर यहां तक कैलकुलेट करते हो इंटरेस्ट, यही करते हो। एवरेज ड्यू डेट में क्या करेंगे हम, मैं सेम दोबारा से नीचे बना लेता हूं, 2012 और 31 मार्च 2013। यहां पे डी वन, डी टू और डी थ्री सेम डेट है। पहले तो आप क्या करोगे भैया, पहले तो आप एवरेज ड्यू डेट कैलकुलेट करोगे, ठीक है। तो एवरेज ड्यू डेट मान लो यहां निकल के आई ए डी डी, और फिर एवरेज ड्यू डेट कैलकुलेट करके आप एवरेज ड्यू डेट से लेकर ईयर एंड तक का इंटरेस्ट कैलकुलेट कर दोगे सारे अमाउंट पे, वो सेम आएगा एज अबव। तो यहां पे जो इंटरेस्ट तीन अमाउंट्स का तीन डेट पे टोटल होगा, वो टोटल इधर इंटरेस्ट ऑन टोटल अमाउंट पे सेम होगा। Is that clear? ये बात समझ में आती है? हाँ या ना में जवाब देंगे बेटा। Average due date method is a alternative to product method. Average due date method is an alternative to product method. Guys please इस बात को समझेंगे, ठीक है। अभी जरा देखें क्वेश्चन, अभी आपको जो क्वेश्चन देखना है यहां पे मैंने कहा एवरेज ड्यू डेट में हमने क्या करना है, हमने पहले तो एवरेज ड्यू डेट निकालनी है, फिर उस एवरेज ड्यू डेट से लेकर last date of the year जो हमारा ईयर एंड है वहां तक, कहां से लेकर कहां तक, एवरेज ड्यू डेट से लेकर ईयर एंड तक, एवरेज ड्यू डेट से लेकर ईयर एंड तक इंटरेस्ट कैलकुलेट कर देना। That is it. Please इस बात को समझेंगे। हम क्या करेंगे, एवरेज ड्यू डेट से लेकर ईयर एंड तक, इंटरेस्ट कैलकुलेट कर देंगे। तो देखो जैसे क्वेश्चन नंबर इलेवन है, A and B are partners of a firm, have drawn the following amounts from the firm in the year ending 31st March 2020. 1st July, 30th September, 1st November, 28th February. दोनों पार्टनर्स की डेट ऑफ ड्राइंग्स और उनके अमाउंट दे रखे हैं। ए का कैलकुलेट मैं करूंगा, बी का होमवर्क करेंगे, ठीक है। तो ए का कैलकुलेशन करते हैं पहले प्रोडक्ट मेथड से, तो क्यों ना डेट्स लिख लें। इलस्ट्रेशन नंबर क्या है अब ये हमारी इलेवन, पेज नंबर क्या है सिक्स पॉइंट नाइन नाइन आईसीआई। सबसे पहले प्रोडक्ट मेथड लगा रहे हैं जो हम लगाते आए हैं ट्वेल्थ में ए के लिए। प्रोडक्ट मेथड लगा रहे हैं जो हम लगाते आए हैं ए के लिए, ठीक है। तो इसके अंदर सबसे पहले डेट्स लिख देंगे। तो डेट्स क्या क्या हैं, first July, thirtieth September, first November, twenty eight February. तो फर्स्ट जुलाई, थर्टीएथ सितंबर, फर्स्ट नवंबर और ट्वेंटी एट्थ फरवरी। अमाउंट्स देख लेते हैं, पाँच सौ, आठ सौ, हजार, चार सौ, पाँच सौ, आठ सौ, हजार, चार सौ। अब यहां पे क्या करना है, अब देखते हैं कितने महीने के लिए उधार लिया। तो यहां पे टाइम देखते हैं, जो हमारा क्वेश्चन है उसमें हमारा जो साल है वो कब खत्म हो रहा है। हमारे क्वेश्चन में ईयर एंड कब हो रहा है, थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी। तो अगर आपने फर्स्ट जुलाई को पैसे विड्रॉ किए तो आपने कितने महीने के लिए उधार लिया बताना जरा। अगर आपने फर्स्ट जुलाई को पैसे विड्रॉ किए तो अप्रैल मई जून हटा दो, आपने नौ महीने के लिए उधार लिया। फिर अगर आपने थर्टीएथ सितंबर को पैसे विड्रॉ किए हैं, that means आपने छह महीने के लिए उधार लिया। एक नवंबर को पैसे विड्रॉ किए, that means आपने चार महीने के लिए उधार लिया। और अट्ठाईस फरवरी को आपने पैसे विड्रॉ किए, that means एक महीने के लिए उधार लिया। तो अगर हम प्रोडक्ट निकाल दें यहाँ पे, five hundred into nine is forty five hundred, eight hundred into six is forty eight hundred. अच्छा ये नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च है तो ये पांच हो जाएगा, सॉरी। तो एक हजार इंटू पांच आपका पांच हजार रुपये हो गया। बेटा नवंबर है ना, फर्स्ट है, तो नवंबर का महीना, दिसंबर का महीना, जनवरी, फरवरी और मार्च, पांच महीने हो जाएंगे। और फिर चार सौ रुपये तो एक महीने के लिए उधार लिए तो चार सौ यहाँ आ जाएगा। तो टोटल देखेंगे हम इसका, आप टोटल कितना आ जाएगा इसका, पैंतालीस सौ और अड़तालीस सौ, नौ हजार तीन सौ, चौदह हजार तीन सौ, चौदह हजार सात सौ। तो चौदह हजार सात सौ ब्याज का रेट दे रखा है क्वेश्चन में six percent per annum, fourteen thousand seven hundred into six percent into one by twelve कितना आएगा? जल्दी जल्दी कैलकुलेट करो। कितना इंटरेस्ट आ रहा है? Seventy three point five rupees. भूमिका क्या कर रहे हो, क्या कैलकुलेट कर रहे हो? फोर फोर्टी वन क्या है? हम्म, सेवेंटी थ्री पॉइंट फाइव ही तो है। चलो अब आगे बढ़ते हैं, कैलकुलेशन करके दिखा देता हूं मैं तुम्हें। देखो चौदह हजार सात सौ multiplied by six percent multiplied by one divided by twelve, seventy three point five. Twelve से डिवाइड इसलिए किया क्योंकि हमारे प्रोडक्ट महीने थे। चलिए अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं। अब हम देखते हैं दूसरा मेथड। कौन सा मेथड? एवरेज ड्यू डेट वाला। तो सेम एवरेज ड्यू डेट वाला कॉन्सेप्ट लगाते हैं। दोबारा से एक बारी मैं डेट्स लिखूंगा, यही डेट्स और अमाउंट्स मुझे कॉपी करने हैं। डेट्स वही हैं, फर्स्ट जुलाई थी, थर्टीएथ सितंबर थी, फर्स्ट नवंबर थी और ट्वेंटी एट्थ फरवरी थी। मुझे अमाउंट्स देखने हैं, पाँच सौ, आठ सौ, हजार, चार सौ, पाँच सौ, आठ सौ और हजार और चार सौ।
तो अब इसके अंदर मेरे को सबसे पहले क्या लेना है? Base date, average due date निकाल रहे हैं ना, तो मैं मुझे सबसे पहले क्या लेना है? Base date. बेस डेट कौन सी लूँगा बताना जरा, बेस डेट कौन सी लूँगा बताना जरा, जल्दी बताओ जल्दी। बेस डेट लूँगा मैं फर्स्ट जुलाई और उससे नंबर ऑफ डेज कैलकुलेट करूँगा। यहाँ जीरो, यहाँ जुलाई में तीस दिन, अगस्त में इकतीस, सितंबर में तीस, नाइन्टी वन। यहाँ जुलाई में तीस दिन, अगस्त में इकतीस, सितंबर में तीस, अक्टूबर में इकतीस, नवंबर में एक। कितने दिन हो गए? एक सौ तेईस, एक सौ तेईस दिन। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। एक सौ तेईस दिन तो यहां हो गए। फिर उसके आगे एक जुलाई ले रहे हैं ना, तो जुलाई में तीस, अगस्त में इकतीस, सितंबर में तीस, एक मिनट, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर में इकतीस, नवंबर में तीस, अक्टूबर में दिसंबर, सॉरी दिसंबर में इकतीस, जनवरी में इकतीस और फरवरी में अट्ठाईस। टोटल करो इसका। Sir how do we know we have to take days और month? It is your choice. When the days are very high, मतलब बहुत ज्यादा गैप है तो आप मंथ्स ले लो। अगर आपको लग रहा है कि गैप कम है, एक महीने से कम है, तो आप डेज लोगे। उस केस में आपको इसमें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। It doesn't matter, the answer will be the same, but the only part will be the calculation. अगर आपने बहुत लंबे लंबी फिगर्स में डेज ले लिए तो अच्छे कैसे, हाँ here we can take months as well. यहाँ पे आप मंथ्स देख लो, यहाँ पे आप जीरो मंथ्स देख सकते हो। फिर आप उसके अंदर कह सकते हो कि अच्छा यहाँ थ्री मंथ्स हैं, यहाँ फोर मंथ्स हैं, यहाँ एट मंथ्स हैं, ऐसे कर सकते हो आप। फिर आपका जो प्रोडक्ट वाला आएगा उसके अंदर मंथ में आंसर आएगा, बात वही है बस। मैं थोड़ा यहाँ पे डेज लेना प्रेफर करता हूँ ताकि मेरा आंसर ज्यादा से ज्यादा एक्यूरेट आए। तो अब मैंने डेज के बाद क्या ले लिया, प्रोडक्ट। प्रोडक्ट क्या आएगा, five five hundred into zero zero, eight hundred into ninety one कितना आएगा, Sir if there is 15 date of any month, नहीं लेना ना फिर अंशिका, फिर वहाँ पे मंथ, मंथ मत लेना ना, फिर वहाँ दिक्कत हो जाएगी। That is why, that is what is the choice you have to make, that in such a case you will take days. तो यहाँ पे 72,800 आ गया, यहाँ 1,23,000 आ गया, और यहाँ 242 इंटू 400, 96,800। तो टोटल कर देते हैं इसका, 96,800 प्लस 1,23,000 प्लस 72,800, ये टोटल बन के कितना आ गया, 292,600। अब हमें एवरेज ड्यू डेट निकालनी है। Average due date is equals to base date यानी कि 1 जुलाई प्लस टोटल ऑफ प्रोडक्ट यानी कि 292,600 divided by the total of the amount, 500, 800, 1000, 400, 500 और 800 1300, 1300 और 1000 2300, तो ये 27 आ गया प्लस 400 करके, तो ये 2700 आ गया। अब यहाँ 292,600 डिवाइडेड बाय 2700, ये आ गया आपका 108.37। तो 1 जुलाई में 108.37 डेज है। क्या करेंगे, इसको राउंड ऑफ कर लेंगे तो 109 डेज मान लेंगे, ठीक है। तो 1 जुलाई में 30 दिन तो आपके जुलाई को खत्म करने में लग जाएँगे, 30 दिन आपके अगस्त को खत्म करने लग जाएँगे, 31 दिन, और फिर अगस्त के बाद 30 दिन सितंबर में लग जाएँगे। बचे कितने, 18 दिन बचे, 18 बचे ना। देखना जरा गलत तो नहीं कर रहा हूँ मैं। 30 दिन जुलाई को पूरा करने में, 31 दिन अगस्त को पूरा करने में, 30 दिन सितंबर को पूरा करने में, बाकी बचे 18। तो मेरे पास कौन सी आ रही है अब एवरेज ड्यू डेट? 18 अक्टूबर आ रही है। अगर आप बुक के आंसर में देखेंगे उन्होंने कैलकुलेशन मंथ्स लेके करी है, इसलिए उनका और हमारा एक दिन का फर्क आ रहा है, घबराना नहीं है। उन्होंने मंथ्स लेके करी है तो उनका आंसर 17 अक्टूबर आ रहा है, घबराना नहीं है, ठीक है। हमारा आंसर उनका आंसर एक दिन से फर्क है क्योंकि अप्रोक्सीमेशन एरर है। हम अगर यही बोलें कि 18.37 को हम पिछले डे में राउंड ऑफ कर देंगे तो हमारा आंसर और उनका आंसर सेम आ जाएगा। समझो जरा इस बात को। तो 18 अक्टूबर है। अब अगर हमें इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स निकालना है तो हम क्या करेंगे, 18 अक्टूबर से लेकर 31 मार्च तक दिन गिन लेंगे और उस पर इंटरेस्ट निकाल देंगे। 18 अक्टूबर से बेटा जी 13 दिन तो होते हैं अक्टूबर खत्म करने में, 30 दिन नवंबर, 31 दिन दिसंबर, 31 दिन जनवरी, 28 दिन फरवरी, 31 दिन मार्च। तो ये कितने दिन हो गए, तेरह प्लस तीस प्लस इकतीस प्लस इकतीस प्लस अट्ठाईस प्लस इकतीस, कितने दिन हो गए? वन सिक्सटी फोर हो गए, पक्का है वन सिक्सटी फोर। तो वन सिक्सटी फोर डेज के लिए मुझे इंटरेस्ट निकालना है, तो मैं कैसे निकालूँगा? Twenty seven hundred into six percent into one sixty four divided by three sixty five. Twenty seven hundred into six percent multiplied by one sixty four divided by three sixty five, कितना आ रहा है? Seventy two point seven eight. Approximately it is equal to seventy three point five. तो सेम इंटरेस्ट आ रहा है अप्रोक्सीमेटली सिक्स परसेंट के बाद में बात करें तो, तो बेटा जी सिमिलर इंटरेस्ट आता है, अप्रोक्सीमेशन के इश्यूज अलग बात होती हैं, ठीक है। तो अभी, अभी हमें क्या करना है बेटा जी, इतना समझना है और इसका बी पार्ट आपने होमवर्क में करना है। आप लोग पाँच मिनट का ब्रेक ले लो and then you will rejoin the class. Average due date की क्लास यहीं खत्म है।